अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपको baby girls के लिए एक winter top बना के दिखा रही हूँ। ये जैकेट स्टाइल में टॉप है और इसके साथ हुड लगा हुआ है, हुडी कैप है इसके साथ और इसमें फ्रिल लगे हुए हैं। कॉटन फैब्रिक से मैंने बनाया है इसे और इसमें फ्रंट बैक दोनों साइड पर फ्रिल है, स्लीव्स में भी फ्रिल लगे हुए हैं और अंदर लाइनिंग के साथ इसको तैयार किया गया है। इसमें ये फ्रंट ओपन जिप है और ये एक जैकेट भी आप कह सकते हैं, इसे टॉप भी कह सकते हैं, अपर भी कह सकते हैं। इसके साथ मैंने एक कैप लगाई है फ्रिल के साथ और लाइनिंग के साथ। इसकी कटिंग और stitching मैं अभी आपको दिखाने वाली हूँ। इसके लिए मैंने कॉटन फैब्रिक लिया है, दो मीटर फैब्रिक इसमें इस्तेमाल हुआ है और ये एक से दो साल की बच्ची का साइज़ है। ये डमी आप देख सकते हैं, दो साल की बच्ची की डमी है और ये एक साल से लेके दो साल के बच्चों को ये बआसानी पहनाया जा सकता है। और आप ये देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत मैंने ये तैयार किए टॉप तैयार किया है। और इसकी बैक साइड भी मैं आपको दिखाने वाली हूँ। बैक साइड पर भी इसके फ्रिल लगी हुई हैं और इसकी मैंने आपको डमी को इसलिए दिखाया है कि इसमें आप देख सकते हैं इसकी फ़िटिंग बहुत अच्छी आई है। बैक साइड पर भी इसमें फ्रिल लगे हुए हैं। इनका तरीका मैं आपको अभी पूरा दिखाऊंगी कि इसे मैंने किस तरह से तैयार किया है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसके लिए मैंने दो मीटर फैब्रिक लिया है, कॉटन फैब्रिक है, नर्सरी प्रिंट कॉटन है और स्लीव में इसके इलास्टिक है। ये जिप मैंने ली है, जैकेट की जिप है, ये फ्रंट ओपन लाइनिंग है और इसके साथ ही मैंने पेपर लिया है। पहले मैं इसकी एग्जैक्ट कटिंग, जितना साइज़ मुझे चाहिए मैं पूरी पूरी कटिंग करूँगी। उसके बाद मैंने इसको फैब्रिक पर कटिंग करना है क्योंकि इसमें फ्रिलें आपने देखा होगा कट करके फ्रिल लगाई हैं। और इसमें देखिए लेंथ मैंने इसकी लेनी है चौदह इंच। तैयार जो मेरा ये टॉप तैयार होगी ये फोर्टीन इंचज़ की होगी, फिफ्टीन इंचज़ की होगी, लेकिन मैंने इसको पूरा पूरा यहाँ से फोर्टीन इंचज़ ये लिया है। सेवनटीन इंचज़ इसकी वेट या चौड़ाई है। पहले हम ये एक पीस निकाल लेंगे, सत्रह इंच चौड़ाई और चौदह इंच लंबाई का ये मैंने पीस लिया है। चौड़ाई इसकी ज़्यादा है, नीचे से ये लाइन कटिंग होगी। इसको डबल फोल्ड करना है। डबल फोल्ड करने के बाद इसका शोल्डर कट करेंगे। 5.5 इंचेस पर इसका शोल्डर का मैंने हाफ निशान लगाया है। आर्म होल फाइव इंचेस।
बस साइज़ अगर हमने बारह रखना है तो इसका हाफ छः लेंगे, सिक्स इंचज़, और इसको ए लाइन में निशान लगाएंगे। अब इस पेपर को जो हमारा एग्जैक्ट तैयार साइज़ है ये उसी की कटिंग की जा रही है। इसी के ऊपर हम अपने फैब्रिक को कटिंग करेंगे। सबसे पहले हम इसको पेपर पे कटिंग करेंगे, क्योंकि जैसे कि आपने देखा है इसमें जोड़ डले हुए हैं, जोड़ों में फ्रिल लगे हुए हैं। अगर हम डायरेक्ट कटिंग करते हैं तो उसका अंदाज़ा हमारा गलत हो सकता है। ये बैक साइड की मैंने कटिंग की है, फ्रंट साइड इस, इसकी चौड़ाई में हाफ हाफ इंच ज़्यादा होंगे। अब मैं आपको इसका स्लीव्स का साइज़ दिखाती हूँ। पेपर पे ही मैंने एग्जैक्ट साइज़ जो पूरा कंप्लीट तैयार साइज़ होगा वो मैं आपको बता रही हूँ। Five point five inches, five inches, five point five inches मैंने स्लीव्स की चौड़ाई ली है। टेन इंचेस मैंने इसकी लेंथ पूरी पूरी, यानी कि ये तैयार साइज़ बता रही हूँ मैं आपको। इसमें सिलाई का कोई हिसाब नहीं है। जब मैं सिलाई का हिसाब तमाम जो है वो फैब्रिक के अंदर रखूँगी। इसी के ऊपर रखकर हमें अंदर की लाइनिंग कट करनी है। दो इंच गहराई का आर्म होल है इसका। अब ये देखिए मैंने पेपर कटिंग कर लिए। ये हम चाहें तो इस तरह का पूरा साइज़ हम बच्चों के लिए तैयार करके रख सकते हैं, उसी पर हम रख कर बार बार हम कटिंग कर सकते हैं। अब पहले कट जो लगेगा हमारा ये आर्म होल की जहाँ से गुलाई शुरू हो रही है, आप छोटा बड़ा जो भी साइज़ बनाएंगे तो वहाँ पर हमें इसका जो फर्स्ट कटिंग है, इसका जोड़ जो है पहला, जहाँ पे हमारी गुलाई शुरू होती है नीचे वाले आर्म होल की और स्ट्रेट लाइन ख़त्म होती है। दूसरा जोड़ जो लगाएंगे हम नीचे से ढाई इंच पर लगाएंगे आर्म होल के बाद। ये तकरीबन दरमियान का दो कट्स का दरमियान का फासला जो है वो फाइव इंचेस है। अभी देखिए मैंने निशान लगा लिया है। ये बैक साइड है, बिल्कुल सेम इसी अंदाज में फ्रंट साइड होगी। फ्रंट साइड को हम चौड़ाई में हाफ हाफ इंच फालतू ले लेंगे बटन पट्टी वाली जगह से जहाँ पर जिप लगेगी सिलाई के लिए। अब आप ये देखें इन्हीं जगह निशानों पर मैंने अपने कैंची से इसको कट लगाकर इन पीसीस को अलग-अलग कर लिया है। आप ये देख सकते हैं कि ये जो फ्रिल लगेंगे इसके हिसाब से मैंने पहले मैंने इसको कटिंग किया है और जिस जगह पर देखें ये मेरा जोड़ आ रहा है आर्म होल का, उसी जगह से मैं फोल्ड करके स्लीव्स को भी इसी तरह से कट लगाया जाएगा। देखें यहीं पर हमारी स्लीव्स की जो फ्रिल होगी वो हमारी फ्रंट और बैक की फ्रिल के साथ सीक्वेंस में आनी चाहिए।
अब इसी तरह इतनी चौड़ाई का मैंने नीचे निशान लगा रही हूँ इसका, इसके लिए स्लीव्स के लिए जितनी चौड़ाई मैंने इसके बैक की है। और बिल्कुल फ्रंट जो है हमारे बिल्कुल सेम इसी अंदाज में कट होंगे, हमें फ्रंट के लिए अलग से फ्रेम बनाने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, ये मेरा फ्रेम पूरा तैयार हो गया है। इसी के ऊपर हमें फैब्रिक की कटिंग करनी है, लाइनिंग भी इसी के ऊपर कट होगी। अब आप ये देखें, पहले मैंने नीचे से फोल्ड किया है, जो मैं नीचे से हम फोल्ड करेंगे लाइनिंग हमारी छोटी होगी और फोल्ड करने के बाद हम इसको पूरा पूरा कट कर रहे हैं। लेकिन आप ये देखें, मैंने सिलाई का हिसाब दाएं बाएं से हर जगह से छोड़ना है हमें। तमाम फ्रेम जो है मेरे इसी तरह से मैंने इसका सिलाई का हिसाब छोड़कर चारों तरफ से एक एक पाँव की सिलाई का। ये फ्रंट है तो मैंने एक साइड से इसका सिलाई का छोड़ा है और जब हमारे फ्रंट पीस होंगे तो उसमें मैंने चारों तरफ से सिलाई का हिसाब छोड़ना है। ये देखें, ये दूसरे पीस हो गया, इसको मैंने डबल किया हुआ है इन, इन पीसेस को, ये बैक पीस कट रहे हैं। और इसी तरह हमें फ्रंट पीस जब हम कटिंग करेंगे तो उनमें से जो आप देख रहे हैं एक साइड से मैंने ये बैक है, एक साइड से मुझे बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जब हम फ्रंट को कटिंग करेंगे तो उसकी चारों साइड से बढ़ाकर हम कट करेंगे। ये अब ये स्लीव के पीसेस हैं। स्लीव में आपने देखा कि मैंने अंदर की साइड से फोल्ड करना है। ये दरमियान वाला हिस्सा है स्लीव का। नीचे ऊपर तमाम हिस्सों को इसी तरह से कट करना है हमें बढ़ा बढ़ा कर। ये नीचे वाला हिस्सा है, इसको इसी तरह से जैसे मैंने फ्रंट बैक को फोल्ड किया है नीचे से, स्लीव को भी इसी तरह फोल्ड करेंगे क्योंकि इसमें मैंने इलास्टिक डालनी है। अब ये स्लीव का सबसे ऊपर वाला पीस है। तीन पीस इनके हमारे के टॉप के हैं, फ्रंट बैक के ऊपर नीचे दो दो कट लगाए हैं, इसे तीन तीन हमारे पीसेस हासिल हुए हैं। इसी तरह स्लीव्स के हैं। अब आपको ये पूरी कटिंग दिखाई है। फ्रंट साइड की भी सेम इसी तरह कटिंग होगी, लेकिन बटन पट्टी की साइड से भी थोड़ा थोड़ा हमें सिलाई के लिए बढ़ाना होगा। अब आप ये देखिए, मैंने इसके लिए बहुत सारी फ्रिल तैयार कर रही है। ये पाँच, जितना मेरा अर्थ था, एक मीटर अर्थ का ये कपड़ा था, तो मैंने पाँच पट्टियाँ तैयार की हैं।
फ्रिल मैंने तमाम बना लिए, मैं आपको थोड़ा सा हिस्सा बनाकर दिखा रही हूँ। इसके एक साइड मैंने पिको की हुई है। अब इसको मैं लगा के दिखाती हूँ। ये बैक साइड का सबसे नीचे वाला हिस्सा है जिस पर मैं फ्रिल को अटैच कर रही हूँ। और इसी के साथ जो सेंटर वाला हिस्सा है इसके ऊपर रखकर मैं वो भी मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से हमें इसको फिट करना है। आपने देखा पहले मैंने पेपर का फ्रेम बनाया था, वो पूरे पूरी कटिंग का था, लेकिन जब मैंने इसको फैब्रिक पर कट किया है तो उसमें मैंने सिलाई का हिसाब अलग से बढ़ा कर लिया है। अब इसको इस तरह से फोल्ड करके हम ऊपर से डायरेक्ट सिलाई कर सकते हैं। अब इसी तरह जो इसका तीसरा हिस्सा है वो सबसे ऊपर वाला, पहले हम फ्रिल लगाएंगे सेंटर वाले हिस्से में, इसके बाद हम आखिरी ऊपर का हिस्सा इसके साथ फिट करेंगे और इस तरह से ये हमारी बैक तैयार हो जाएगी। सेम इसी अंदाज में हमारी जो है फ्रंट तैयार होगा, लेकिन फ्रंट के दाएं बाएं दो दो हिस्से होंगे। बैक का हमारा एक ही पीस है, चौड़ा पीस है, लेकिन जो फ्रंट के होंगे हमारे वो दाएं बाएं के दो हाफ हाफ होंगे। अभी मैं आपको फ्रंट के हिस्से भी दिखा रही हूँ। ये हाफ है, ये दो साइड्स होती हैं फ्रंट की, एक दाएं और एक बाएं। मैं आपको एक साइड बनाकर दिखा देती हूँ। ये देखें, ये आर्म होल वाला हिस्सा एक साइड पर इस तरह से रहेगा। उम्मीद है आपको ये समझ आ गया होगा कि इस तरह के अगर हमें कहीं जोड़ देने या फ्रिल लगाने तो उसके लिए हमें अलग से एक्स्ट्रा हमें सिलाइयों का कपड़ा अलग से छोड़ना होता है और एग्जैक्ट कटिंग हम इस तरह से डायरेक्ट नहीं कर सकते। इसके लिए अगर हम फ्रेम बना लें तो हमारा हमें ज़्यादा सहूलत रहती है। ये होता है कि जो हमारा पेपर पर बना हुआ जो ये ट्रेस होता है, ये फ्रेम होता है, वो हमेशा हमें काम आता है। अगर हम उसे संभाल कर रख देते हैं, हम बार बार एक चीज़ को दोबारा भी बना सकते हैं, उसके लिए हमें बार बार पेपर कटिंग की ज़रूरत नहीं होगी। अब आप ये देखें, ये पूरा फ्रंट तैयार हो गया है। ये एक हिस्सा है, इसकी दूसरी साइड अपोजिट साइड भी साइड भी बिल्कुल ऐसी होगी। इसी तरह से हमें स्लीव्स को तैयार करना है। इस स्लीव्स का सबसे नीचे वाला हिस्सा है, इसमें ये पहले फ्रिल लगाएंगे, फिर सेंटर वाला हिस्सा, और उसके बाद सेंटर वाले हिस्से पर भी फ्रिल लगाकर सबसे ऊपर वाला टॉप वाला पोर्शन जो है इसी तरह से फिट कर देंगे।
आप देख सकते हैं स्लीव्स की तैयारी हो रही है। जब ये हमारे तमाम ये पीसेस तैयार हो जाएंगे, इसी के ऊपर रखकर हम अपनी लाइनिंग को कट कर लेंगे। लाइनिंग जो नीचे वाइट कपड़े की लाइनिंग लगाई है मैंने, और उसी को मैंने इसी के ऊपर जब ये मेरा तमाम हिस्से तैयार हो जाएंगे, वो मैं आपको नहीं दिखा रही हूँ क्योंकि हम इसी को बने बनाई जो चीज़ है हम इसी के ऊपर रखकर लाइनिंग को कट करेंगे। अब ये सबसे ऊपर वाला हिस्सा इसी तरह से, ये देखिए इस तरह से ये डबल फ्रिल वाला हमारा स्लीव भी तैयार हो सकता है। ये जो मैंने बच्चों में तैयार किया है, बड़े स्लीव भी इस तरह की हम अभी मैंने दो दो फ्रिल लगाई हैं, आप दो से ज़्यादा भी लगा सकते हैं, हम जितने चाहे हम इनकी तादाद बढ़ा सकते हैं। फ्रिलों को चौड़ी फ्रिल भी लगा सकते हैं, पतली भी लगा सकते हैं, तो ये हमारी मर्ज़ी है। बड़ी कुर्ती के स्लीव भी हम इस तरह से डिज़ाइनिंग बना सकते हैं। अब आप ये देखें, ये मेरा कटिंग के बाद आप ये देख सकते हैं मेरे तैयार हो गए हैं। और इसके बाद मैंने इसी के ऊपर रखकर लाइनिंग कट की है और ये तकरीबन एक इंच छोटी लाइनिंग नीचे से लेंथ में मैंने कम की है क्योंकि ये फ्रंट का हिस्सा कुछ ऊपर की साइड पर आएगा बॉर्डर की शक्ल में। तो जब ये हमारे पोर्शन तमाम तैयार हो जाएंगे तो इसी पर हमें रखकर अपनी लाइनिंग तैयार करनी है। ये देखिए, ये इस तरह से सिलाई होगी तो ये तमाम फोल्ड हो जाएंगे। अब इसका स्टेप बाय स्टेप मैं इसका stitching का आपको तरीका दिखाती हूँ कि किस तरह से हमने स्टिच करना है। इसका ऊपर वाले हिस्से अलग से स्टिच होंगे, अंदर वाले अलग से स्टिच होंगे। सबसे पहले हम स्लीव तैयार करते हैं। स्लीव के साथ लाइनिंग में जोड़ रही हूँ, बिल्कुल वही तमाम हिस्से लाइनिंग के जुड़े हुए हैं। पूरी पूरी मैंने लाइनिंग कट की है, ये देखें, ये यहाँ से इसको बराबर किया। अब ये इतना हिस्सा मैंने बाहर की साइड निकाल कर और इसमें मैं इलास्टिक लगा दूँगी। ये चाहें तो हम गुम सिलाई में भी कर सकते हैं क्योंकि ये बहुत छोटे बच्चे का है, जैसे कि मैंने बताया इन एक साल से दो साल के बच्चे का साइज़ है, तो ये जगह बहुत ज़्यादा तंग होती है छोटे बच्चों के पोर्शन जो होते हैं स्लीव के हिस्से। तो इसमें गुम सिलाई में इसको साइड की सिलाई नहीं कर रही हूँ मैं, वरना हम बड़ों के लिए अगर हम बनाते हैं तो हम गुम सिलाई में इसको तैयार कर सकते हैं। अब इलास्टिक की जितनी हमें ज़रूरत है इतना हम खींचेंगे, खींचने के बाद बाकी पीस को अलग कर देंगे। तकरीबन ये मैंने चार इंच चौड़ा स्लीव्स हाफ रखा है, आठ इंच चौड़ाई होगी फुल। अब आर्म होल की इजाफी कटिंग कर रही हूँ मैं फ्रंट की लाइनिंग के साथ। अब ढाई इंच चौड़ाई और ढाई इंच टू पॉइंट फाइव इंच गहराई और इतनी चौड़ाई के मैंने यहाँ पर नेक कटिंग करनी है। ये देखिए, ये हमारे फ्रंट के हिस्से भी तैयार हो गए हैं। अब इनको अलग अलग शोल्डर सिलेंगे इनके।
जिस तरह से हम ऊपर के हिस्सों को, शोल्डर को तैयार करें, इसी तरह हम अंदर लाइनिंग को भी बिल्कुल इसी तरह से तैयार करेंगे। अब लाइनिंग के शोल्डर भी बिल्कुल इसी तरह से जोड़ लिए जाएंगे। लाइनिंग बिल्कुल सिंपल है, जबकि फ्रंट जो ऊपर वाले हिस्से हैं उनमें मैंने फ्रिलें लगाई हैं, इसलिए थोड़ा सा टिपिकल था काम था। अब आप ये देखिए, मैं कोशिश मेरी ये होती है कि जो स्लीव्स की फ्रिल है वो बिल्कुल इसके साथ अटैच कर रही हो, इस तरह से कि एक सीक्वेंस में रहे। फ्रंट बैक दोनों साइड पर फ्रिल लगी हुई है, बाजू में भी लगी हुई है। इसमें मेहनत है इस टॉप में, और जो ख़वातीन मेहनत कर सकती हैं अपने बच्चों को प्यारे प्यारे कपड़े बनाने के लिए, तो वो चाहें तो इस तरह बना सकती हैं। अब ये देखिए, मैं स्लीव जो है अंदर की लाइनिंग का स्लीव जो है अलग से जोड़ रही हूँ और ऊपर का स्लीव भी अलग से जोड़ा जाएगा। अब ये देखें, मैं अंदर की सिलाई, साइड की सिलाई करके आपको दिखा रही हूँ। अंदर का स्लीव भी जोड़ लिया है मैंने और ऊपर के स्लीव भी अलग अलग जोड़े गए। इसके साथ पहले ऊपर वाले हिस्से की साइड की सिलाई की जा रही है। जिस तरह से इसकी शेप है इसी तरह से जितना फोल्ड करना है उसी तरह से मैंने कट के अंदाज में इसकी सिलाई की है। ये साइड की सिलाई की जा रही है। दोनों साइड्स हमें एक, एक ही अंदाज में इसको तैयार करना है। और इसी तरह से लाइनिंग की भी हम अलग से सिलाई करेंगे, साइड की सिलाई। और ये भी बाजू के पूरे आखिर एंड तक सिलाई नहीं कर रही हूँ मैं, बस थोड़ा सा इसको सिलाई करके हम छोड़ देंगे। आखिर का स्लीव जो है मैंने बग़ैर गुम सिलाई के इसी तरह डायरेक्ट स्टिच किया है। अब ये लाइनिंग पूरी जुड़ गई है। अब मैंने इसको एक हिसाब से अंदर का साइड जो सबसे नीचे की साइड है, घेर की साइड, उसको लाइनिंग के साथ अटैच किया जा रहा है। और इसको बड़े ध्यान से हमें अटैच करना पड़ता है, इसको घुमा के देखना होता है बिछा कर के ये किसी तरह से कोई बल ना आ रहे हों। इसी तरह से पहले हमें इसको सीधा करके देखना है, सीधा करके हमें देखना है कि जोड़ किस तरह से डलेगा नीचे की साइड पर। ये घेर, लाइनिंग का घेर जो है वो ऊपर वाले हिस्से के घेर के साथ जोड़ा जा रहा है। अब मैं आपको इसको सीधा करके दिखाती हूँ।
अब आप ये देखें, ये ऊपर का बढ़ा हुआ हिस्सा जो है वो अंदर की साइड लाइनिंग में चला जाएगा। इसको मैंने तमाम हिस्से को सीधा कर लिया, इसको आयरन करेंगे एक दफ़ा। आयरन करके जो जिप वाली पट्टी है इसको भी अंदर की साइड फोल्ड करेंगे, बढ़े हुए कपड़ों को कटिंग कर देंगे। अब आप ये देखें, मैं आपको फ्रंट पर जिप लगा कर दिखाती हूँ। ये मेरी जैकेट वाली जिप है। नीचे से लगाना शुरू करेंगे, घेर वाला हिस्सा ये देखिएगा। इसी तरह डायरेक्ट रखने के बाद इसको ऊपर से सिलाई कर देंगे। बिल्कुल इसकी हम किनारे पर सिलाई नहीं लगा सकते। अगर हमें बिल्कुल किनारे के पर सिलाई लगानी है तो इसके लिए हमें जिप वाले पाँव की ज़रूरत पड़ेगी। अलग से स्पेशल पाँव होता है वो, लेकिन मैं आपको सिंपल तरीके से दिखा रही हूँ कि इस तरह से डायरेक्ट हम इसको स्टिच कर सकते हैं। नीचे से मैंने इसको स्टार्ट किया है सीना, क्योंकि जैकेट वाला जो नीचे का हिस्सा होता है ये हमें लाजमी नीचे रखना होता है। जो जिप हमारी बड़ी हो जाती है, बढ़ जाता है, उसको हिस्से को हम ऊपर की साइड पर रखेंगे ताकि जितना हमें कट करना है हम ऊपर से कट करें, हम नीचे से कट नहीं कर सकते। अगर हम नीचे से कट करते हैं तो फिर हम इसको जैकेट की तरह ओपन भी नहीं कर सकते हैं और इसको बंद भी नहीं कर सकते हैं। ये देखें, जितनी जिप मेरी ऊपर की साइड से बड़ी हो गई है उसको मैं कट करके अलग कर दूँगी। ये दूसरा हिस्सा भी देखिएगा, नीचे घेर का। हमें पहले इसका फ्रिलों का सीक्वेंस भी देखना है, ये ऊपर नीचे ना हो जाए। लगाते हुए इसमें बहुत एहतियात की और नीटनेस की ज़रूरत होती है। ये डिज़ाइन बिगनर्स के लिए बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि थोड़ा सा टिपिकल डिज़ाइन है। जो लोग ऑलरेडी stitching जानती हैं, जो ख़वातीन, वो इसे बआसानी स्टिच कर सकती हैं। बिगनर्स के लिए थोड़ी प्रॉब्लम होगी। अब आप ये देखिए, मैंने इसको बिल्कुल जिप के हिसाब से नीचे से ऊपर से मिलाकर रखना है और कोशिश करनी है जिप के ऊपर भी हमारा कपड़ा ना आए, अलग ही रहे। और हमें इस तरह से इसको रखना है कि फ्रिल जो है हमारी बिल्कुल एक ही सीक्वेंस में आए, अलग-अलग महसूस ना हो। लाइनिंग को और ऊपर वाले कपड़े को इकट्ठा हमें मिलाकर इस तरह से रखना है। अब हम जिप को खोल देंगे। अब आप ये देखें, ये अलग-अलग हो गए ये हिस्से। चाहें तो हम अंदर शर्ट पहनाकर ऊपर से इस अपर को ओपन भी रख सकते हैं।
फालतू बड़ी हुई ज़िप को हम कट कर देंगे। इसका जो ये लॉक है, इसको चाहें तो हम आ, किसी दुकानदार से दोबारा भी लगवा सकते हैं जो इसके एक्सपर्ट होते हैं। जहाँ पर हम ज़िप की ये जो हिस्से होते हैं ऊपर के बंद करने वाले और खोलने वाली जो चीज़ होती है, जहाँ से हम ये डलवाते हैं उनके पास ये लॉक भी होते हैं। अब आखिरी मरहला जो है इसके हुड का रह गया है। हुड कैप है ये। ये एक पहले दरमियान में एक सीधी पट्टी आएगी और उसके ऊपर ये दो पीस लगेंगे। यह हमें ग्यारह इंच लंबाई की और दो इशारिया पाँच या ढाई इंच की हमें चौड़ाई की पट्टी लेनी है। ये जैसे कि मैंने बताया एक साल से दो साल की बच्चे का साइज़ है। ढाई इंच चौड़ाई और ग्यारह इंच लंबाई की पट्टी है एक। दूसरी मेरी पट्टी जो है वो आठ इंच लंबाई और पाँच इंच चौड़ाई की है। ये दो हिस्से हैं, आठ इंच और पाँच इंच लंबाई चौड़ाई के। अब यहाँ से मैंने एक इंच को कम करते हुए हाफ हिस्से पर तक इसको इस तरह से कर्व देना है और ऊपर की साइड पर गोलाई देनी है। ये देखिए, ये कॉर्नर को ख़त्म करना है, ये हिस्से को गोल बनाना है। तकरीबन यहाँ एक साइड से एक इंच है, दूसरी साइड से डेढ़ इंच। ये कैप की शेप दे रहे हैं। ये सर वाले हिस्से की गोलाई है। अब ये नीचे की साइड से ये बैक साइड है और इसको भी इस तरह से लेना है। जैसे आपने देखा होगा कि हमारी नेक की कटिंग फ्रंट की होती है, बैक की नहीं होती, तो इसी के हिसाब से हमें एक कटिंग ये भी करनी है, एक इंच से थोड़ी सी कम। अब इस पट्टी को हमें इस तरह से इसके साथ यूँ अटैच करना है। ये देखें, जब हम इसके साथ अटैच करेंगे तो ये कैप की शक्ल ले लेगा। देखें पट्टी बिल्कुल इसके साइज़ की आ रही है। ये दो पट्टी के दोनों साइड पर ये दोनों हिस्से इसी तरह से जुड़ेंगे और आप ये देखें इस तरह से ये हमारी कैप तैयार हो जाएगी। इसी के ऊपर हमें लाइनिंग कट करनी है, इसी के ऊपर हमें अपना दूसरा फैब्रिक जो है, जो प्रिंट फैब्रिक है, वो अटैच करना है। ये कैप का पूरा डिज़ाइन मैंने आपको कट करके दिखा दिया है इस तरह से। बड़े बच्चों के लिए हम इसका साइज़ इसी हिसाब से बड़ा कर लेंगे, हाफ हाफ इंच पट्टी को चौड़ा कर लेंगे, डेढ़ इंच लंबाई बढ़ा लेंगे। अब आप ये देखें मैंने इसको चार हिस्से ये कट किए हैं, दो लाइनिंग के और दो प्रिंट के।
इसी तरह से देखें, एक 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 पाँव की सिलाई बढ़ाकर मैंने इसको कट किया है। एक फ्रिल की पट्टी ली है ढाई इंच चौड़ाई की और ये पूरे अर्ज़ की पट्टी है जितना मेरा वन मीटर अर्ज़ था। डबल करके इस पट्टी को हमें पहले फ्रिल तैयार करनी है। फ्रिल तैयार करने के बाद हमें इसको अटैच करना होगा। अब सबसे पहले हम इसकी कैप तैयार करेंगे। पट्टी को सीधा सीधा इस पर लगाया जा रहा है। ये सर वाला हिस्सा है और बैक वाला हिस्सा है। फ्रंट वाला हिस्सा और नीचे गर्दन वाले हिस्से को छोड़ दिया जाएगा। ये देखें, जो गुलाई वाला हिस्सा था उसके साथ मैंने इसको अटैच किया है पट्टी को। अब ये दूसरे वाला जो हिस्सा है गुलाईदार, इसमें भी मैं इस पट्टी को दोबारा अटैच कर रही हूँ। सेम बिल्कुल इसी अंदाज में हमारी अंदर की लाइनिंग भी तैयार होगी, उसकी कटिंग भी बिल्कुल इसी साइज़ की, इसी के ऊपर होगी। एक लाइनिंग पीस का लाइनिंग कैप तैयार कर लेंगे हम इसी तरह से। ये लीजिए, ये कैप का एक साइड जो है वो तैयार हो गई है, ऊपर इसकी सिलाई की जा रही है। पट्टी वाली साइड, सेंटर वाली साइड पर फोल्ड करके इसको सिलाई किया जा रहा है। दूसरे हिस्से को भी इसी तरह से, दूसरी साइड को भी इसी तरह से मैंने सिलाई की है। अब अगला मरहले में मुझे फ्रंट साइड पर फ्रिल लगानी है। अब आप देखें कैप की बिल्कुल शेप बन गई है। अब दो हिस्से इसके ओपन है, एक नीचे गर्दन वाला और एक फ्रंट वाला। अब आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर ये फ्रंट हिस्से पर फ्रिल लगानी है। ये फ्रिल मैंने पहले से तैयार करके रखी है, जैसे कि आपने देखा मैंने पट्टी को डबल किया हुआ था, ढाई इंच की पट्टी को डबल किया है। डबल करने के बाद ये फ्रंट साइड पर इसको अटैच किया जा रहा है। और बिल्कुल इसी तरह की मैंने एक लाइनिंग कैप भी तैयार की हुई है। अब इसके साथ हम लाइनिंग को अटैच करेंगे। बिल्कुल इसी तरह की एक कैप मैंने लाइनिंग की तैयार की हुई है।
जैसे कि आप ये देख सकते हैं, बिल्कुल सेम अंदाज में मैंने लाइनिंग की कैप तैयार की हुई है। अब इसको इसके साथ इस तरह से अटैच करना है। ये देखें, अंदर वाली साइड दोनों इस तरह से अंदर रखी जाएंगी, जोड़ वाली साइड ऊपर। अब पहले मैंने इसको सेंटर से स्टार्ट करना है, क्योंकि अगर हम नीचे सिरे से स्टार्ट करते हैं तो ये हमारा सीक्वेंस इसका ख़राब हो सकता है। अब यहीं से दोबारा स्टार्ट करेंगे। ये लाइनिंग थोड़ी थोड़ी सिलाई में बड़ी बढ़ रही है। अगर हम इसको नीचे सिरे से स्टार्ट करते तो इसका पूरा बैलेंस ख़राब हो जाता। अब हम फालतू हिस्सों को थोड़ा सा कट कर देंगे जो बढ़ गया है मेरा हिस्सा। ये देखिए, ये कैप बिल्कुल रेडी है लगने के लिए। आप देख सकते हैं इस तरह की कैप की फिटिंग बहुत अच्छी आती है। अब इसको लाइनिंग के साथ इसको अटैच कर देंगे नीचे से भी, ताकि लगाते वक्त कोई मुश्किल पेश ना आए। अब ये नेक वाले हिस्से को भी लाइनिंग के साथ पहले अटैच करेंगे। बैक साइड की बिल्कुल कटिंग नहीं की है मैंने। अगर हमारा जो कैप के हिसाब से हम इसको पहले साइज़ करके देखेंगे ये आया कि हमारी नेक पूरी है या नहीं। देखिए मेरी कैप थोड़ी सी ना बड़ी हो रही है इसके साथ, तो मैं इसकी नेक को थोड़ा सा और कट करूँगी। अब दोबारा इसको हाफ हाफ करके इसी तरह से बराबर करना है। फ्रिल को अंदर की साइड पर फोल्ड कर देंगे। ये देखिए, नीचे के कपड़े को मैंने खींच कर रखा हुआ है ताकि मेरे बिल्कुल नेक पूरी पूरी आए, नीचे की साइड झोल नहीं होना चाहिए। और इस तरह से इस कैप को कंप्लीट कर लिया है पूरी नेक के साथ। अब इसके ऊपर पाइपिंग लगाई जाएगी। ये बनी बनाई तैयार पाइपिंग है जो जो मैं लगा रही हूँ। चाहें तो हम इसी की पट्टी भी लगा सकते हैं, रेप वाली पट्टी कट करके। ये हिस्सा जो है सबसे ज़्यादा मुश्किल और एहतियात से स्टिच होने वाला हिस्सा होता है। इसको बहुत एहतियात से नीचे कपड़े को ऊपर के कपड़े को खोल कर लेना होता है। यहाँ पे सबसे ज़्यादा नीटनेस की ज़रूरत होती है। बढ़ा हुआ कपड़ा जितना भी है हम इसे कट करके अलग कर देंगे फालतू सिलाई के साथ, और बाकी जितना भी कपड़ा है ये तमाम पाइपिंग के नीचे आ जाए। और हमें नीचे से ऊपर से इस बात का बहुत ख्याल रखना है कोई चुन या झोल ना आए। खोल खोल कर हमें इसको इस जगह से स्टिच करना है। और इस तरह से ये हमारा पूरा ये टॉप जो है तैयार है। इसकी फाइनल लुक मैं आपको दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत ये जैकेट स्टाइल के टॉप तैयार हो गई है हुड के साथ, और पहनने में इसकी फिटिंग भी बहुत अच्छी है। मैं अभी आपको इसको डमी के ऊपर सेट करके दिखाती हूँ। विंटर में हम चाहें तो बच्चों के लिए इस तरह के गर्म कपड़े ख़ुद भी बना सकते हैं घर में। अगर चाहें तो हम इसमें अगर फला लाइन लगा लें लाइनिंग में या और कोई मोटा गर्म कपड़ा लगा लें तो हम फुल गर्म ये तैयार कर सकते हैं। ये अपर के तौर पे भी हम इसको पहना सकते हैं, हुड के साथ है।
और आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत इसकी शेप आई है और पहनने में भी ये इतनी अच्छी लग रही है। उम्मीद है आपको ये डिज़ाइन पसंद आएगा। मैं आपको इसकी फाइनल लुक डमी पर भी दिखाती हूँ। अंदर की साइड आप देख सकते हैं लाइनिंग लगी हुई है इसमें, पूरी गुम सिलाई में लाइनिंग के साथ तैयार हुआ है। स्लीव्स की मैंने आखिर में सिलाई की है, खुली सिलाई जिस तरह से होती है। और डमी पर भी आप ये पहने हुए देख सकते हैं, इसकी पूरी पूरी फिटिंग आई है। इस तरह से हम भी चाहें तो घर में किसी भी साइज़ में बना सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, पहले परफेक्ट साइज़ आपको पेपर पे कटिंग करना होगा, उसके मुताबिक इसमें कटिंग करनी होगी अंदाजे से। जितने आप चौड़ी फ्रिल रखना चाहें, ऊपर नीचे जहाँ भी आप लाइन लगाना चाहें, इसी हिसाब से आपको स्लीव्स में बनानी होगी। फ्रंट बैक पर फ्रंट के हिस्से आपने देखा थोड़ा थोड़ा हम जिप लगाने के लिए भी थोड़ा सा बढ़ावा रखते हैं, जबकि बैक को हमने सिर्फ साइड से बढ़ाया है। उम्मीद है आपको ये डिज़ाइन समझ आ गया होगा। अगर इसके अलावा भी अगर कोई चीज़ आपको कंफ्यूज करती है, परेशान करती है, तो आप मुझसे व्हाट्सएप पर पूछ सकते हैं।